हेलो फ्रेंड्स, अभी हम डिस्कस करेंगे question fifth exercise 5.1 introduction to Euclid geometry. Class ninth का एक क्वेश्चन है, इसमें क्या दे रखा है, in question fourth point C is called a mid point of line segment A B. कि जो सी है ये मिड पॉइंट है किसका, एक लाइन सेगमेंट ए बी का। Prove that every line segment has one and only one mid point. Proof कीजिए कि एक लाइन सेगमेंट में केवल एक ही मिड पॉइंट होता है। तो देखिए गिवन इसमें क्या दे रखा है, गिवन में दे रखा है point C is called a mid point of line segment A B. और इसमें प्रूव क्या करना है, to prove every line segment, every line segment has one and only one mid point. ये इसमें प्रूफ करना है कि लाइन सेगमेंट के अंदर केवल एक ही मिड पॉइंट होता है। तो प्रूफ करते हैं, देखिए प्रूफ क्वेश्चन में क्या दे रखा है, सी मिड पॉइंट दे रखा है। क्लियर। तो हमने क्या किया, यहाँ पे नोट कर लिया जो दे रखा है, C is the mid point of A B. जैसे ये एक ए बी लाइन हो गई, ए और बी, ये एक लाइन सेगमेंट हो गया ए बी। इस पे सी एक मिड पॉइंट दे रखा है, ये हो गया सी जो इसका मिड पॉइंट हो गया। क्लियर। तो सी मिड पॉइंट है, तो आप क्या नोट करेंगे, ए से सी तक और सी से बी तक दोनों ये क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो ए सी इक्वल है किसके, बी सी के। ये क्या हो गई फर्स्ट। अब हमने क्या किया, लेट कर लिया, कोई अलग से एक पॉइंट लिया, let D is the mid point of A B. D हमने कोई एक पॉइंट लिया, यहाँ पे डी हमने कोई भी एक पॉइंट नोट कर लिया। डी क्या है, ए बी का मिड पॉइंट है, तो ए डी का मिड पॉइंट है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ए डी इक्वल है किसके, बी डी के। ये हो गई सेकंड इक्वेशन। ठीक है, अब क्या करेंगे, इन दोनों को माइनस कर देंगे।
जैसे ही माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, A C is equal to B C, और सेकंड इक्वेशन है A D is equal to B D. तो हम माइनस करेंगे तो A C minus left hand side में लेफ्ट हैंड साइड माइनस हो जाएगी, राइट हैंड साइड में राइट हैंड साइड माइनस हो जाएगी। तो A C minus A D किसके इक्वल आ जाएगा, B C minus B D के। ठीक है, तो यहाँ से जैसी ये एक लाइन सेगमेंट थी, डायग्राम बना रखा था, ए बी सी इसमें मिड पॉइंट दे रखा था, डी हमने इसका लेट कर लिया था कि डी इसका अलग से मिड पॉइंट है। तो क्या यहाँ से माइनस करेंगे तो देखिए ए सी यहाँ से यहाँ तक की लाइन हो गई, इसमें से ए डी इसको माइनस कर दिया, तो देखिए ए सी में से जब आप ए डी को माइनस कर देंगे, ठीक है, तो क्या बच जाएगा, ए सी में से A D minus C D बचेगा। क्या बचेगा यहाँ से, सी डी या डी सी, यहाँ से बच गया आपके पास डी सी। और देखिए बी सी, बी सी हो गई यहाँ से यहाँ तक की लाइन, और बी डी, बी डी हो गई आपके पास यहाँ से और यहाँ तक की लाइन बी डी। तो ये देखिए ये हो गया मान लो फोर सेंटीमीटर, ये हो गया मान लो ये टू सेंटीमीटर हो गया, और ये कितना हो गया फोर सेंटीमीटर। तो जब माइनस करेंगे तो बी सी पहले है ना, तो बी सी हो गया टू, बी डी बाद में है तो ये हो गया माइनस का फोर, तो कितना बचेगा माइनस का टू। तो जब आप माइनस करेंगे, ठीक है, B C minus B D, तो हमारे पास क्या बचेगा, माइनस का डी सी बचेगा। इसको इधर ले आएंगे, माइनस का है ट्रांसपोज होगा, किसका हो जाएगा प्लस का, डी सी प्लस डी सी कितना हो जाएगा two D C is equal to zero. Two multiply में इधर आएगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड में हो जाएगा, और जीरो को किसी भी नंबर से डिवाइड करेंगे तो किसके इक्वल आएगा जीरो के। तो इसका मतलब डी सी की जो डिस्टेंस है ये कितनी है जीरो यूनिट, कितनी है जीरो यूनिट, यानी कि ये एक ही पॉइंट है, डी और सी कैसा पॉइंट है एक ही पॉइंट है, दोनों अलग अलग पॉइंट नहीं है। Thus C and D are coincide, दोनों एक ही पॉइंट है। एक ही पॉइंट है तो इसका मतलब किसी भी लाइन सेगमेंट में केवल एक ही मिड पॉइंट होता है। यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था। So every Line segment has one and only one mid point. यही क्या करना था, प्रूव करना था। Hence proved. Thank you friends.